हेलो एंड नमस्थे फिर इछ बार आपके सामने आपना हमली इस बार में आपके साथ एक बहुती बहुती सीक्रेट शेयर करने वाला हूँ Secret of Success, सफलता का सीक्रेट हमारे एटोमी में, डॉक्टर हान गील पार्क, हमारे चेर्मेन ये पहले भी बहुत बार बोल चुके हैं Secret of Success बट आज इंडिया के हिसाब से बना के इंडिया का जो एंवर्मेंट है उसके हिसाब से आपको मैं एक्स्प्लेन करने बहला Secret of Success के पहले पहले देखते हैं के हमारा जीवन कैसे है अगर आप नॉर्मल हिसाब से देखते हो हमारा एवरेज जो आईू है वो है 70 years 70 साल है इंडिया में जीरो से स्टार्ट हुआ अब एडूकेशन जो आप हम लेते हैं वो 22 साल या 25 साल तक करते हैं 22 साल या 25 साल में यहां पे 25 साल लिया 25 साल के बाद एवरेज जो है 58 साल तक हम लोग काम कर सकते हैं ओफिशियली So 0 to 25 हो गया एडूकेशन 25 से लेके अठावान साल तक हाड़ वर्किंग करते हैं Family के लिए हाड़ वर्किंग करते हैं बाहर जाके काम करते हैं कोई दूसरे सहर में जाते हैं और इसके बाद का जो 12 साल है वो तो बहुत है difficult है एक तो काम नहीं है और retired age में कैसे करके हमारा बुड़ाफा गुजारे उसके लिए हमेशा हम लोग और ही करते हैं अब अब आपको एक आकड़ा देते हैं हमारा पूरा स्टेटिस्टिक्स देखने के बाद यह पता चला है कि एक परसेंट जो है मतलब 100 में से एक जो है उनका financially कोई प्रॉब्लम नहीं होता है अगर आप देखोगे आपके बैचमेट कॉलेज के बैचमेट उसमें से एक बंदा जो होता है हमेशा सक्सेस्फुल होता है या फिर आपके गाउं में भी देख लो इक बंदा फाइनल से लिए बहुती स्टेबल होता है फॉर परसेंट जो होते हैं उसका सही तरीका से चल जाता है इसको वान परसेंट को सक्सेस्फुल बोलते हैं और यह मीडियूम सक्सेस्फुल पंद्रा परसेंट जो है, वो सत्तर साल के पोँचने के पहले गुजर जाते हैं। Sorry for them. 10 परसेंट जो है, वो डेली वेजस में काम करते हैं, पर डे वेसिस में। यह भी किसी तरीका से चल जाता है, मगर एकदम सब पूर नहीं है। और यहां से आप 30% आप यहां से निकाल दोगी, तो होता है आपका 70% 70% जो है हमारे population में, वो रेली पूर हैं। अगर आप 100% लेके देखो, तो यह सिर्फ 1% जो है, यह successful हो है। मतलब, 100% में से एक बंद ही successful होता है। कभी आप ऐसे सोचे हो, क्यों। उस बंदे में क्या है, या फिर वो कैसे सोचता है कि वो successful है। हमारे chairman बोलते हैं, जब वो example देते हैं, वो Andrew Carnegie करके एक American industrialist के बारे में बोलते हैं। वो एक गरीब घर में पैदा हुआ था, बहुत ही गरीब घर में पैदा हुआ। मगर वो बहुत ही अमीर बना और successful रहा। जब उसे पूछा गया कि आप यह successful accidentally बने हो, बस बन गए या फिर आप के पास भी कोई secret है। बंदा जो कारनेगी थे, कारनेगी ने बहुत सोचा। सोचने के बाद यह conclude किया कि वो अगर 10 बार गरीब घर में पैदा होते, वो अगर 20 बार भी गरीब घर में पैदा होते, फिर भी वो successful बन सकते हैं। यह उनका secret of success है। वैसे ही हर success का मंत्र होता है, success का नीती होता है, success का नियम होता है। इसको Stephen Covey, Stephen Covey is a big writer, उनके हिसाब से बोलते हैं, true north principle, उत्तर दिशा का principle होता है। इसका मतलब क्या होता है, आपको अगर पूछा जाए कि यहां का उत्तर किस तरफ है, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ। आप compass ले के आए या ना ले आए, north इस तरफ है, वो change कभी नहीं होता है। वैसे ही success को जा नियम है, वो change नहीं होता है। इसको अगर normal बात में बोला जाए, तो इसको laws of nature भी बोला जाता है। laws of nature क्या होता है, जैसे पानी उपर से नीचे आता है, सूरज पुर्व से पस्तिम में जाता है, मतलब पुर्व में उगता है और पस्तिम में अस्त होता है। यह change नहीं होता है, इसको बोलते है laws of nature। अगर और थोड़ा आपको देखा जाए, तो यह laws of nature जो है, यह law of farming क्रिसी का नियम के हिसाब से जाता है। क्रिसी का नियम क्या है। आप एक किसी भी किसी भी चासी से किसी भी क्रिसी जो करता है, उनसे आप पूछिए, farming जो करता है। वो बताएंगे के farming के लिए सबसे जादा important होता है कब, कितना और क्या उगाने वाले हैं। सबसे पहला आता है क्या उगाना है? What? कितना? How much? फिर आता है कब तक? अगर आपको चावल, राइस अगर आपको उगाना है, या फिर आपको गेहू उगाना है, आप गेहू उगाने के जगह में चावल नहीं उगा सकते हैं। आपका preparation भी गेहू के तरह ही होना पड़ेगा। आपको अगर mango tree लगाना है, तो आप इसी साल उससे mango expect नहीं कर सकते हैं। उसके लिए time लगेगा। और कितना आपको 10 quintal या फिर एक quintal आपको चावल चाहिए, तो उसके हिसाब से आपका जमीन चाहिए होगा। उसको सेचना पड़ेगा, उसके लिए भीज ले आना पड़ेगा। यह बहुत ही important चीज है। वो सब चीज सिर्फ depend करता है हमारे जो खेतिवाड़ी करने वाले हैं, हमारे जो farming करते हैं, उनके धिमाग से आता है। यह कहीं बीज से नहीं आता है। इसलिए इसको बोलते हैं, the law of farming, अगर आपको बुझन, बुन्ना है, अगर आपको राइस करना है और चावल आपको बुन्ना है, तो आपको पहले ही सोच लेना पड़ेगा, क्या, कितने, और कब तक मुझे चावल, घर तक मेरा आना चाहि है, वैसे ही सक्सेस का जो है नियम होता है, रीत होता है, आपको यह बाला बात दिमाग में ठाल लेना चाहिए, कि मैं तीन से चार साल बात मेरा यह position क्या होगा, मेरा monthly income क्या होगा, यह confidence आपको आजाना चाहिए, आपके दिमाग में यह बैठ जाना चाहिए, कि मैं तीन साल बाद हर मन्थ पांच लाख रुपिया कमाऊंगा एटमी इसलिए आपको हेल्प करने के लिए आया हुआ है कि आप अपना खुद पैर में खड़े होए और हमारे फ्लैटफर्म के थुरू देके आप सक्सेस्फुल बनिए तो यह रहा सिक्रेट अफ सक्सेस मगर कैसे आपके दिमाग में कैसे यह करिएगा हाओ इसके लिए हमें खुद को as a human as a manus हिसाब से खुद को जानना बहुत जरूरी है तो मैं आपको और डीटेल्स में ले जाता हूँ मैं, as a human, आप, as a human, कैसे बने हुए हैं हम लोग? हमारे अंदर फ्लेश है, मास है, मास, आप देख रहे हो, एह देख रहे हो इदर, यह भी देख रहे हो, यह मास है, इसको फ्लेश इंगलिस में बोल रहे हैं, स्पिरिक, अंतर आत्मा, आत्मा, सोल, और एंवरमेंट है, देखे, आप फ्लेश के लिए क्या चाहिए, मुझे आराम का जरूरत होता है, खाने एक अच्छा खाना जरूरत होता है, हर किसी के लिए है यह, आप अच्छा खाना काऊगे, आप अपना हेल्द का खिधयान डखोगे, तभी जाके आप चंकोगे, आपका उमर अगर तेतालिस साल हो जाएगा, फिर भी आप बच्चे जैसे दिखोगे, वो आपको सही तरीका से पोसंग चाहिए होगा, आपको लग्जरियस लाइप के लिए आप हमेशा चाहते रहेंगे, वो फ्लेस में आता है, अंतर आत्मा, अंतर आत्मा, देखिए आत्मा और अंतर आत्मा में थोड़ा सा डिफ्रेंस है, आप अगर जानवारों को देखोगे, उनके आत्मा, आए हो यहांगे, इसे रही हो जाए है, अर्य है मैं तो ब्धद्ध हो गया, मैं तो अब नहीं रहूंगा यहांप, कैसे करके रहूंगा, मैं तो गया, मेरा वज्चपन कितना अच्छा गुजरा था, यह लोग सोचतें नाहीं है, वो लोग सोचतें हैं क्या, उर तो सोल के तरह सोचते हैं, जैसे कि आपको बुला आत्मा के तरह, मुझे भुख लगी है, खाना है, या फिर कड़ गिए, बहुत पेन हो रहा है, यह सोल के हिसाब से होता है, हमारा अंदर अंतरात्मा है, वो कैसे बोलता है, गरीब को देख के आपको आंख में पानी होता है, वो अंतरात्मा है, आपका family को take care करना है, या फिर आपका relative को भी आप take care करते हो, वो आपका अंतरात्मा बताता है, कि अच्छे काम करने के लिए, यह इसलिए हमारे different है, so, अगर हम लोग देखा जाएं, तो flesh में क्या होता है, food आता है, जैसे कि आपको बताया, इसके अंद है, spirit में जैसे कि आपको बताया, आपके parents को help करने का, आपके relatives को help करने का, सिर्फ यह नहीं, आपको कुछ learning करना है, यह सब जो होता है, spirit में आ गया, soul में क्या है, आप अभी तबियत खराब होगे, आपको पैसे की जरूरत है, या फिर आपको cut गया, साथो साथ आपको cure कर करना है, या फिर travel, अच्छा लगता है जो सब चीज, environment, environment जो है, आपका आसपास का लोग हो गए, आप अपना family care करने के बाद आप देखते हो, school है आपके पास, for example, आपके गाओं में school है, बहुती बहुती गरीव school है, वहाँ पे बरसात में आसमान से पानी आता है, वो दे देखके आपको दुख हुआ, और आप जाके बोले कि मैं इसको repair कर दूँगा, यह आपका environment, आप कैसे करके आप वापस दे रहे हो, आप अपना society को वापस दे रहे हो, इसको जो है donation ऐसे करके आते, अगर इसको मैं plot करू, यह हो गया आपका flesh, प्लीज आप handwriting में मत जाएगे का मेरा handwriting बहुत ही खराब है, यह हो गया spirit, और यह हो गया soul, यह connected है सब कुछ, आप हर जगे पे, हर circle पे आप satisfied हो, तो आपका life बहुत ही सुन्दर है, आपका life successful है, सिर्फ एक जगे पे आप successful नहीं हो सकते, आपके पास बहुत पैसा है, बहुत गाड़ी है, प्यार नहीं है, यहाँ पे minus love कर दो, इसका फैदा क्या, कुछ दिम बाद आप चल बस होगे, गाड़ी भी गया, सब कुछ गया, love बहुत ही important है, आपके पास love है, spirit है, आप दूसरे का कोई helping नहीं करते हैं, उसका क्या फैदा, आप अपने parents को देख फाल नहीं कर सकते हो, वो पैसे लेके आप क्या करोगे, और यह रहा आपका environment, environment में भी आपका donation आता है, कहीं पे school पे आप भला काम कर दिया, यह आता है, यह जब symmetry के लिए आप सब कुछ, सब फेल्ड में सही चलेगा, तभी आप अपना successful life कहला सकते हो, यह हमारे डॉक्टर हान गील पार्क अल्रेडी बोल चुके हैं बहुत सारा वीडियो में, अब थोड़ा और deep जाते हैं, कि समझ तो गया, law of success भी समझ में आ गया, कि मुझे क्या सोचना है, success के लिए, अब life में successful होने का, क्या क्या चीज रहने से मैं successful हो सकता हूँ, ओ भी समझ में आ गया, मगर करें तो कैसे करें, हमारे पास जो है, एक secret है, जिसको बोलते हैं life scenario, आपका life scenario, आप 5 साल बात क्या होना चाहते हो, उसका movie आपके दिमाग में हर वक्त रहना चाहिए, वही होता है law of success क्योंकि आपको पता है आप कहा जाना है आपको, कहावत है, movies में भी बोलते हैं और books में भी लिखा हुआ है, आप जब कुछ तये दिल से ख्वाइस करते हो, तो पूरे काइनात आपको देने के लिए तयार हो जाता है, वैसे companies में बहुत करते हुए जाते हैं, मतलब आपको दिया जाता है कि इस साल आप 10 कड़ोर सेल कर दो, दूसरे company के बारे में बोल रहे हैं हम, मेरा पुराना companies में भी ऐसे ही था, MBOs दे देते थे 1st January को, evaluation होगा December मेना में, तो आपको MBOs दिये गया, और उसमें से क्या बोलते थे, चलो आप इसी को follow करते रहो, और देखिएगा, जब आपको 10 कड़ोर टारगेट दिया, तो पहुंचते पहुंचते हर वेक्ती जो रहता है, वो 9 कड़ोर तक पहुंच जाता है, कभी 10 कड़ोर तक पहुंच जाता है, कभी 11 कड़ोर तक पहुंच जाता है, उसको पता होता है, कि उसक चेंज कर सकते हैं, वो कैसे कर सकते हैं लाइफ सिनारियो को थ्रू देके, तो मैं आपको बताता हूँ कि आप अपना जो लाइफ का मुवी है, आप पांस साल बात क्या करने वाले हो, आप पांस साल बात किस जगे पर पहुंचने वाले हो, वो मुवी के तरह आपके पास होना चाहिए आपको एक एक्जाम्पल देता हूँ आपना आग बंद कीजिए थोड़ा अच्छा ने खुला रखिए ठीक है आप खुला रखिए मुझे देखिए ठीक से इमली के बारे में सोचिये हमारे घर में किसी ने पेड़ से बहुती तामे रंग का इमली लेके आया हुआ है खट्टा नमक देके उसे खाने से बहुती मजा आएगा बहुती खट्टा आया मुँ में पानी थोड़ा सा तो आया होगा सुन के आगया पानी दिखने से और सुनने से आपका मुँ में सिमिलर वे में आपका ब्रेन में काम करते हैं और मुँ में पानी आता है सेम होता है आप अगर वैसे ही बिहेव करते हो कि मैं तो मिलीनियर हूँ, मैं तो कड़ोर पती हूँ तो पूरे काइनात आपके लिए change हो जाएगा, आपका मुमे जैसे अभी बिना हिमली का पानी आया, उसी तरीका से पूरे काइनात आपको सफलता के लिए help करने के लिए process करेगा, इसलिए आपका movie बनना बहुत ही जरूरी है, चलिए आपका live का movie कैसे बनाते हैं दिखाते हैं पूड़, अच्छा, नहीं वा, पेरसे करते हैं, उपच्छ लागे, एह, आप! यह है बहुत सारे चीज़िया, जिसके जो fulfill होने से आपका live successful होता है, आप, इसको हम लोग live scenario बोलते हैं, आपके पास पहुँच जाएगा बहुत जल्दी, तो इसमें आप लगते हो, income कितना होगा मेरा? ठीक है, income, income के बाद हो गया, car, इंकम से क्या कैसे होगा, यह वाला flesh के ओपर directly आएगा, income हो गया, car, आप details में लिखो, मुझे 5 साल बाद, छोड़े 5 साल, तीन साल बाद, मैने में 5 लाख रूपया चाहिए ही चाहिए, यह मेरा income का target है, 5 साल बाद ऐसे मत लिखिएगा, अभी से अगर पकड़ते हैं, तो 2026 लिखिएगा, क्योंकि अभी 5 साल लिखिएगा, तो next साल भी बोलिएगा, 5 साल बाद ही तो करना है, 2026 में 5 लाख पर मद, ठीक है, कार अच्छा, गाड़ी कौन सा चाहिए, आप अगर अभी तक सोचे नहीं हो, गाड़ी कौन सा चाहिए, तो सोच लिजिए, क्योंकि किसी से भी पूछे तो अई गाड़ी चाहिए क्या, वो बोलता है, हाँ, मुझे ना लाल कलर का चाहिए, कौन सा ब्रैंड का चाहिए, कोई भी चलेगा, इसका मतलब है कि हमारा जो डीटेल्स में जो ड्रीम है, वो भी उहर के नहीं आया है, यह ड्रीम कभी भी फूलफिल नहीं हो सकता है, आपको अगर गाड़ी चाहिए, आप अगर ताटा का गाड़ी खरी दियेगा, महिंद्र महिंद्र का खरी भी चाहिए यहां फ़र टैटा का खरी दियेगा यह फिर रहेगा, किसी भी कंपeur का कर खळी दियेगा, अपनी का है, उसका वैल्यू कितना है, उसका कलर क्या है, और उसका कीमत कितना है, अच्छा कीमत हम लोग कवर कर लिया, ये डीटेल्स में आपको लिखना है, और कब चाहिए, अच्छा 23 तक मुझे चाहिए, डीटेल्स में चाहिए आपको ये लिखना, थार्ड पॉइंट में आते हैं हाउस चाहिए घर अब 40 साल या फिर 45 साल का 35 साल का भी किसी भी लड़के को आप पुछेएगा आपको घर का ज़रूरत नहीं है आप पहले से बोलेगा हाँ मुझे एक घर का ज़रूरत है मैं तो ना कुछी दिनों में घर खरीदने वाला हूँ बैंक से लोन लेने वाला हूँ यह माई भी भरता रहूँगा आपको ऐसा करने का कोई ज़रूरत नहीं है पहले तो आप सोच लिजीए कौन से अपार्टमेंट में आप घर करे दीजेगा कितने उसका साइज क्या रहेगा आपका अगर अभी 500 स्कॉर फीट है या फिस 700 स्कॉर फीट है तो आप 2023 तक 2000 स्कॉर फूर चाहिए कहां पर चाहिए कौन से अपार्टमेंट कौन से अपार्टमेंट स्रकिष्णाई अपार्टमेंट कौन सा फ्लोर में चाहिए कौन सा फेस में चाहिए आपको इस्ट फेस्ट चाहिए या फिर साउथ फेस्ट चाहिए कितना room रहेगा उसमें तीन bedroom रहेगा तीन bathroom रहेगा या फिर तीन bedroom दो toilet ऐसे करके आपको details में होना चाहिए income हो गया car हो गया, house हो गया इसके बाद इसके बाद देखते हैं cash आपके पास थोड़ा cash रहेगा तो अच्छा है न, एक कड़ूर, किसी भी, किसी भी problem आया, तो चलो मेरे पास तो पैसा है, मैं कुछ करके निकल जाता हूँ, वान कड़ूर रूपीज में, कब तक चाहिए? इसके दे, डीटेल्स में आपको लिखना पड़ेगा, चलो आपके पास चार चीज हो गया, इसके बाद, इसके बाद, लर्निंग में जाते हैं, लाइनिंग आपके लिए भी हो सकता है, आपके फेमिली मेंबर के लिए भी हो सकता है, आपके बच्चे के लिए भी हो सकता है, मगर आपको क्या पढ़ना है, देखें, पढ़ने का कोई उमर नहीं होता है, बहुत सारे हमारे जो मेंबर्स भी है, हमारे जो डिस्ट्रिब्यू होने के बाद हम लोग यूरोप में जाने वाले हैं, तो आपको तो जर्मन आपको सिखना पड़ेगा, अगर इंग्लिस में आप विक हो तो इंग्लिस आपको सिखना पड़ेगा, तभी ना आप आप communication सही तरीके से कर पाओगे, आपको अगर सिखना है, तो कौन सा language आप सिखोगे, विच लेंग्वेज, कब तक सिखोगे आप, इसके लिए आप कितने time दोगे per day में, वो एकदम details में आप लिखो, मैं बताता हूँ, एक बार लिखोगे, तभी आपके zen में वो पैदा होग कि नहीं, मैं करता हूँ कुछ इसके लिए, मैं इसके लिए कुछ काम करता हूँ, और वो ही success आपको ले के आएगा, कैस हो गया, learning हो गया, अब जो है, आपके parents को पैसे देते हैं, parents या फिर रिलेटिब्स को, आपका यहाँ पर पूरा family cover हो गया, आपका income सही है, गाड़ी ह बंगला है, दौलत भी है, और learning भी हो गया, अब आपका family stable है, आपका family अगर stable है, तो आपको आपका parents को देखना पड़ेगा, आपके parents या रिलेटिब्स, आप सोचो, आपके पास बहुत पैसा है, मगर बुडे माबाब को आप कभी कबार 1000-2000 रुपिया दे रहे हो, क्यों? इनको दीजिए, 40-50-1000 मेरे पास पैसा है, लो आप, आप अपने तरह जीवन जीओ, बुड़ापा आगया, तो क्या है? इसके लिए आपको beside करना पड़ेगा, कितना है, आपके relative आया, किसी का बहन की साधी, या फिर आपके मामा का भांजे का बेटे का साधी, दूर का रिस मिल पाएगा वो, क्योंकि आपका family of stable है, और आपको यहाँ पे help करना है, दो point बचा हुआ है, एक हाँ, traveling, and support to society. ट्रेविलिंग, सब कुछ हो गया. आप सफर नहीं करना चाहुगा, आप जाना चाहते हो, या फिर आप परेंट्स के साथ कहीं गुमने के लिए जाते हो, जाना चाहते हो, या फिर आप इंडिया के बाहर एक बार जाना चाहते हो, इंडिया के बाहर आप हमारा सकसे सेमिना रेटेन करने के लिए जाना चाहते हो, यह भी ट्राविलिंग के अंदर आता है, कब जाना चाहते हो, कहा जाना चाहते हो, किस के साथ जाना चाहते हो, कितने दिन रहना चाहते हो, आपको वे डीटेल्स में लिखना है, कहा, वेर, कब विन कितने दिन के लिए, how many days, किस के साथ, with whom, आप अगर ये details में लिखोगे, आपका काम तो उहीं पे होई गया, क्यूंकि आप जिस वक्त ये इसको आप लिख पाओगे, उसी वक्त, आपके दिमाख और हर चीज़ काम करने के लिए, अरे, आपके पास ड्रीम है नहीं, तो वो ड्रीम कैसे करके आपके पास आयेगा, मेरे पास अगर कडॉरपती बनने का के ड्रीम नहीं है, तो कडॉरपती आएगा भी तो आप उसके तरफ टाको के भी नहीं, तो इसके लिए आपके पास ड्रीम होना बहुत ज़रूरी है. सब कुछ कर दिया और सोसाइटी को हिल्प नहीं किया. आपने पढ़ाई करते बद ऐसा हुबी होता है कि गरीब तीचर था उसको मैं हिल्प करना चाहता हूँ. मगर मेरे जिन्देगी में मैं उसे कभी हिल्प नहीं कर पाया. आपके घर के पास एक बच्चा है उपड़ नहीं पाता है. बहुत ही टेलेंटेट बच्चा है मगर उसके पास पढ़ाई करने का पैसा नहीं है. आप उसको सपोर्ट किये. यह होता है सोसाइटी को सपोर्ट आप अगर पॉइंट में देखा जाए तो आपका इंकम एक एक पॉइंट में चलते हैं एक एक पॉइंट को दस में डिवाइडेट करते हैं ऐसे करके छोटे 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 डिवाइडेट हुआ ठीक है हाँ. करेंटलि आपके इंकम आपको कितना करना है 5 लाग अच्छा आपका करेंटली इंकम जो है पांच हजार रुपिया पर मत है एक्जांपल दे रहा हूं ऐसा तो नहीं चाहता हूं तो फिर वान पॉइंट किया, कार आपके पास, लाइसेंसी नहीं है, चलिए और कार भी नहीं है, जिरो, घर आपके पास 700 स्कॉर फीट का है, मगर आपको चाहिए, 2000 स्कॉर फीट, सो तीन, कैस, एक कड़ोर नहीं, आपके पास 10 लाख है, तो एक पॉइंट हो गया, लर्निंग, कभी तक पड़े, अच ठीक है, कॉलेज डिगरी तक पड़े, अभी तक अभी तक अभी तक अभी तक बाकी है, जो पांच दे दिया हुआ पे, और पेरेंट्स, पेरेंट्स के लिए जो ह हुए हो, आप इंडिया में कुछ-कुछ जगे पे, सो दस से आप चार दे देते हैं, तो आपको अगर इसको कनेक्शन किया जाता है, तो यह, आप देख रहे हो, आपका गुल है ऐसे, टायर के तरह, और आपका अभी का रेजल्ड जो है, ऐसे, आप ही बताओ, आपका लाइफ का जो चक्र है वो चलेगा, तो ऐसे-ईसे चलेगा, ऐसे-ईसे चलेगा, और थम जाएगा, उसके लिए आपको यहां तक पहुचना है, पुरा गोल बनाना है, तभी जाके आपका लाइफ जो है, समूथ चलेगा इसे बोलते हैं successful का चक्रा और यह life scenario में आप खुद लिख सकते हो यह लिखने के बाद आप उसको हर दिन देखना, मैं कितना दूर तक आया, मुझे क्या करना है success आपके पास जख्क मारके आएगा, जख्क मारके मैं नहीं, सक्सेस आपके पास जरूर आएगा, सक्सेस आपके पास आहेगा ही आएगा हमारे लाइब सिनारियों में हर बार सक्सेस सेमिनार के बाद हमारा लाइब सिनारियो होता है और हर कंट्रीज में हम लोग ये लाइब सिनारियो फॉलो करते हैं तो आज आपको बताया मैं कि success का मूल मंतर क्या है और उसके बाद हमारा life का जो big circle है हमारा body कैसे करके divided है और क्या चाहता है अन्त में उसके साथ हमारा movie कैसे बना जैसे कि आप देख सकते हो यह income, car, house यह हमारा flesh या mask के साथ जुड़े हुए होते हैं parents का, relative का, learning का, यह सब जो होता है हमारे spirit के साथ जुड़ा हुआ होता है यह traveling जो होता है यह अच्छा लगता है आपको सरीर में, luxury जो होता है वो अच्छा लगता है वो हमारा soul के अंदर आता है और environment के लिए आपका life में, पूरे society को help करने के लिए आपका supporting society जो है, हो भी आता है तो हमारा यह जो चार चीज से हम लोग बने हुए हैं हमारा environment लेके यह इस चक्र में पूरा depict किया गया हुआ है मैं बोल दिया हुआ हूँ, आप अपना life scenario जरूर बनाईए और उसमें फेत रखिए कि मैं पांस साल बात कडोरपती बनूँगा मैं पांस साल बात sales master बनूँगा या फिर star master बनूँगा या फिर imperial बनूँगा यह आपके उपर depend करता है यह आप decide करते हो आपको क्या बनना है उसके faith के उपर, उसके vision के उपर आपका success depend करता है आप जितने details में वो imagine करोगे, वो सपना लिखोगे कागज में उतना जल्दी आपके पास success आएगा हमारे chairman बोलते हैं अगर आप vividly, details में अगर आप सपने देखते हो तो वो सपना आपके लिए पूरा जरूर होता है if you dream vividly, that dream will definitely fulfill ऐसे करके हमारे chairman डॉक्टर हान गील पार्क बोलते हैं और मैं चाहता हूँ कि आप successful बनो और आज जो आपको बोले उसका आप 100% follow करो success आपके साथ रहेगा, success आपके पास जरूर आएगा और Atomy वही successful platform आपको देता है जहाँ पे आपको सिर्फ अपना पैसन बनाना पड़ता है आपका faith रखना पड़ता है और आपका dream जो होता है, वो successful होता ही है आपको धन्यवाद बोलूँगा, इतने देर तक मेरे साथ जुड़े हुए थे इसलिए और मैं फिर वापस आओंगा आपके साथ, आपके सामने नया कुछ लेके तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद